ऐसे बहुत से फिल्म स्टार है जिनकी फिल्मों काना किसी फेस्टिवल से कम नहीं है चाहिए वो रजनीकान सलमान खान या आमिर खान हो यह ऐसे श्टार है जिनकी फैन फाल्विंग पूरी दुनिया में है अब इस लिस्ट में एक और स्टार का नाम जुड़ गया है जिसने अपनी एक ही फिल्म से पूरी दुनिया के लोगों का दिल जी दिया था वो और कोई नहीं ये वही है जिनकी वज़ा से पूरी दुनिया बस एक ही जवाब जानना चाहती थी कि कटपा ने बाहु बली को क्यों मारा अब तो आप समझी गए होंगे जी हाँ हम बात करें डार्लिंग प्रभास की प्रभास बाहु बली सीरीज के बाद इतने बड़े स्टार बन चुके हैं कि आप उसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते और इस वीडियो में हम आपको प्रभास की लाइब से जोड़ी कुछ ऐसे दिल्चेस फैक्स बताने जारे जो साइधी आप जानते होंगे तो प्लीज इस वीडियो को पूरत जरूर देखें बसंती इन कुट्तों के सामने मत नाचना बसंती डोल डान्स प्रभास के नाम से फेमस हैं पर उनके फैंस उन्हें डार्लिंग प्रभास बे कहकर बुलाते हैं पर ऐसे बहुत कम लोग हैं जिन्हें प्रभास का पूरा नाम पता है प्रभास का पूरा नाम वेंग के टाय सतनरायन प्रभास राजु उपलपती है नमबर टू सिनेमा इंडर्स्ट्री में एंट्री के लिए कोई खास एजुकेशन की जरूरत नहीं होती है हाला कि प्रभास की बात करे तो उन्होंने इंजिनिरिंग की है उन्होंने अपनी एजुकेशन भीमवरम के डिनर स्कूल और हैदराबाद के स्री चैतन्य जूनियर कॉलेज से कमप्रीट की है साइध आप में से कुछी लोग जानते होंगे कि प्रभास फेमस एक्टर क्रिस्टनम राजु के भतीजे हैं जिने रेबल स्टार भी कहा जाता है इसके अलावा हमें उनकी फैमिली बैग्राउंड के बारे में कुछ भी पता नहीं है क्योंकि उन्होंने कभी भी अपने परिवार के बारे में कहीं भी बात नहीं की है विस्वर्ग ये सूर्य नारायन, राजु और सिव कुमारी के सबसे छोटे बेटे हैं उनके पिता एक फिल्म प्रोडेसर थे नम्मर फोर उन्हें कई दोस्त मिले, लेकिन कुछ ही उनके सबसे करीबी दोस्त है इंडस्ट्री में उनके सबसे अच्छे दोस्त, गोपी चंद और अलु अरजुन है और बाहुबली फिल्म ने काम करने के बाद, राना उनके सबसे अच्छे दोस्त बन गए प्रभास तेलवू सिनमा इंडस्ट्री में टॉप आक्टर्स में से एक है और एक सुपरस्टार होने के नाते उनके पास कोई आटिटूड नहीं है वो अपने को एक्टर्स, डारेक्टर या किसी अन्यवैक्ति का सम्मान करने के लिए और अपने नेचर लविंग सौभाव के लिए जाने जाते हैं उनका एक सच्चा फैन या उनकी करीबी वैक्ति या कह सकते हैं कि वह कितने सीधे और हमबल है वैसे तो प्रभास को बहुबले के बाद बहुत सारे बॉलिवूट फिल्मों के आफर आ चुके हैं और वे उन्हें रिजेक्ट भी कर चुके हैं पर उन्होंने अजे देवगन के फिल्म एक्सन जैक्सन के एक सौंग पंजाबी मस्त में गेस्ट अप्रियंस दे चुके हैं बाइद वे प्रभास एक ट्रेंड अंसर हैं नमब 7 प्रभास साउथ इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के ऐसे पहले स्टार है जिनका स्टाची मेडायम टूसौट्स बैंककॉक में है किसी ने ऐसा नहीं सूचा होगा कि रजिनी कांत और कमल हसन से पहले किसी और South Indian Star का statue बनाये जाएगा पर प्रभास ने ये बाजी सबसे पहले मार ली प्रभास का statue उनके character महिंद्र बाहुबली पर बेज़ड है प्रभास का इस पर कहना है कि मैं बहुत ही भागी साली हूँ कि मुझे मेडम Toussauts का एक हिस्सा बनने का मौका मिला जब मुझे मेरे friends ने इसके बारे में बताया तो मुझे पूरा एक दिल लगे ऐसे समझने में कि ये सब सच में मेरे साथ हो रहा है मेरी पूरी family और friends वो सब बहुत खुश्त है करते हैं प्रभास होटेल के बिजनस में कुछ करना चाहते थे ना कि उन्हें एक आक्टर बनना था प्रभास ने अपने एक इंटर्वी में बता है कि वे कभी भी एक आक्टर नहीं बनना चाहते थे वे होटेल के बिजनस में कुछ करना चाहते थे और आपको पता है क्यों? क्योंकि उनको बटर चिकन और बिर्यानी बहुत पसंद है प्रभास राजकुमार हिरानी के बहुत बड़े फैन है प्रभास राजकुमार हिरानी के इतने बड़े फैन है कि उन्होंने मुन्ना भाई MBBS और 3Dates 20 बार देखी है वो तो मानती कि उन्होंसे बड़ा राजकुमार हिरानी के फैन कोई नहीं है प्रभास ने बहुबली को 4 साल दिये और उस दौरान उन्होंने कोई भी फिल्म साइन नहीं की जिसके कारण प्रभास को पैसो की बहुत दिकत हुई थी 11. बाहुबली फिल्म के लिए प्रभास ने 30 kg वेट गिन किया बाहुबली में प्रभास को दो किरदार निभाने थे जिन में से एक का वजन 95 kg के आसपास रहना था और दूसरे का 80-85 kg के बीच प्रभास को पूरे 3 साल तक इन किरदारों के जैसा देखना था इस बाहुबली फिल्म के लिए चाहे गए सेप में दिखने के लिए बहुत ही महनत की है कई बार तक उन्हें एक दिन में 30-40 अंडे ता खाने पड़ते थे बाहुबली की स्क्रिप्ट सुनने के बाद प्रभास को स्क्रिप्ट पर इतना भरोसा हो गया था कि उन्होंने फिकी कोई फिक्र नहीं की सब जानते कि प्रभास ने अपने 4 साल बाहुबली सीरीज को दिये प्रभास एक टॉप के स्टार औरेडी थे उनके पास लगातार 3 हिट फिल्म के ओफर आई थे और मेकर स्पैसली उनके सामने खड़े थे लेकिन उन्होंने ये ओफर ठुकरा दिया और सिर्फ अपना ध्यान बाहुबली पर लगाया प्रभास ने अपने मैनेजर को ओडर दिया कि बाहुबली के मेकर से किसी भी तरह की एक्स्ट्राफी की डिमांड ना करे वो जितना भी दे उसे खुशी से रख ले ये बात खुद बाहुबली के डिरेक्टर SS राजा मौली ने बताई थी नमबर 14 प्रभास अंडर रिटेड मिस्टर परफेक्शनिस्ट है क्योंकि साइध ही ऐसा कुछ हो जो साइध प्रभास नहीं कर सकते बाहुबली में एक बड़ी से पहाड़ पर चड़ने के बाद प्रभास अब साहु में एक phenomenal thrilling सीन पानी के नीचे खरते हुए दिखाई देंगे सिर्फ एक particular सीन के लिए उन्होंने स्कूबर dive करना सिखा उनके dedication level पर नज़र डाले तो हम कह सकते हैं कि प्रभास अगले Mr. Perfectionist है नमबर 15 हमने कभी भी मीडिया में प्रभास के charity works के बारे में नहीं देखा है दूसरे अक्टर्स के तरह प्रभास वो इनसान नहीं है जो publicity और popularity पाने के लिए दिखावा करते हैं हाला कि मीडिया के कुछ ऐसे सोर्स हैं जो पहले ही confirm कर चुके हैं कि प्रभास हर साल लाखों रुपेद दान में देते हैं प्रभास ने एक बान नालगोंडा के नेतेहिन बच्चों की स्कूल का दोरा किया और 10 लाख रुपेद दान दिये और बच्चों के साथ अपना टाइम थे स्पेंड किया और इस बात से ये साबित होता है कि प्रभास रियल लाइफ में भी एक असली हीरो है और इस असली लाइफ में भी पास्टिश जो सीनमा इंचनक सपोट कींग झाल ज्सक्त्राइब कोब दिए से यांग। रुड़डू ज्ड़ोस, र्ड़ोस, रॉद material 수 רק आपiko भूच्टिक इस इसलीन कषछ्बिया को जो रुदित nervous style और ठाशन का देडैतन झाल गी देडैनो को देडैन bowby